अधिया और देखिए मैं आज टमी फेक कम करने के लिए दो एक्सेसाइस बताऊंगी बहुत अच्छी है दोनों नोकासर विप्रित नोकासर दोनों बहुत अच्छी है उसमें आपको क्या करना है देखिए उससे करने से क्या होगा आपकी पेट की मसल्स जो है वह चारो तरफ से उसका फेट पिगलेगा चारो तरफ से जब फिचाव आएगा उसमें तो फिचने उसकी चल्बी पिगलेगी पिगले के वह डिसल्व हो जाएगी तो जो यह उसके लिए बहुत अच्छा है यह नोकासर उसको करने की विदी देख लेगा उससे और भी आपको इस ट्रेट रहेगा ठीक है बहुत अच्छी आपकी इस ट्रेट रहेगी उससे आपका फिजिक अच्छा दिखेगा तो यह कुछ चीजें हैं बेक बोन को भी मजबूत ही मिलेगी उससे बहुत अच्छी एक्सराइस है देख लीची तोनों हाथ पेंदे पीछे रखिए दो बहुत अच्छा है अब धीरे से अगर आप बैलेंस बना सकते हो तो बैलेंस बना के दोनों हातों का आगे रहेए देखिए गुटने एकदम आपके स्ट्रेट रहेंगे देखाई नहीं दे रहा है आप गुटने दोनों स्ट्रेट रहेंगे बिल्कुल पंजाबनी साइट जुक्ने हो रहेंगे और आपको इस पोजिशन में रहना है अब इसमें आप और थोड़ा सा बैलेंस बना सकते हो तो दोनों अंगुठे पकर लीजिए और ये इसमें गुटने एकदम स्ट्रेट पीट स्ट्रेट ये नोकासर बहुत अच्छा आसन है इसमें आपको एक तो बैलेंस बनाना आएगा और आपकी जो है पीट की मसल्स मजबूत होंगी बोन्स मजबूत होंगी आपके भूटने अच्छे होंगे पेर आपके मजबूत होंगे इस फोगे आपका stress relief होगा इस से stress reliever exercise है यह आपका tension खतम होगा इस से तो friends एक तो यह वाली है नोकासन एक इसके opposite आता है विपरित नोकासन दोनो बहुत अच्छी है exercise पेट की चर्बी कम करने के लिए और भी बहुत सारी फायदा है इसके बहुत जादा benefits है नोकासन के boat pose जिसे कहते हैं अब आप दूसरा उल्टे लेट जाए यह तो हो आपका सीधा वैसे भी exercise का इसका नियम है आसन के जब आप एक साइच से लगाते माल आगे जुखने वाला लगाते तो आपको पीछे जुखने वाला आसन भी करना चाहिए तो दिए बहुत ही गोटले बीडिव उपर उठाने हैं आपको में थाईशक उठाना है और आगे से हाथ वुछा दिना है और हाथों के अग्यएमेल्स पोनाफ पात्वेकर आपको देख्वा है है कि इसमें पहर आस्पे करना हैं कि 시간 Means अधित को में इस यह पीर नाहीं हो गुटने सही आपको उठाना लें थाइस तक तो फ्रेंट्स ये दो मेंने बताई इसमें आपको तींचा बाफ और आप रिपीट कर लीजिए तींचा बाफ बिलिनर से तो पास-बाफ से स्टार्ट कीजिए अगर आप करते रहे हैं तो 15 सेकेंड्स इस्टे कीजिए और दोनो एक्सरसाइस बहुत अच्छी है लजिए आपके इंटर्नल पार्ट्स की सभी पार्ट्स की मजबूती के लिए बहुत अच्छी है आपकी डायविटीज भी कंट्रोल करें किये और इस्ट्रेस रिलीवर तो है ही सही तो फ्रेंड्स देखते रही में चैनल लाइक कीजिए देखें चालिस के बाद पेतानिस के बाद आपका पेट बढ़ जाता है बढ़ गया है तो कम करना मुश्किल होता है तो इससे आपका वाली चर्वी जो 40 प्लस वाले है 45 वाले है उनकी जो चर्बी लटक गई है वो जो है पेट लटक गया है तो वो इसको करते रहेंगे तो उनकी चर्बी बहुत जाद बहुत अच्छे से मतला उससे बढ़ होगी और पेट आपका खिचाओ की वज़े से स्ट्रेच की वज़े से सही जगें पे आने लगेगा तो प्रेंश देखते हैं ही में चनल और थेंक्स पर वाचिंग